होंडई, मारूती सुजुकी के बाद भारत में सबसे ज़्यादा कार बेचने वाली इस कमपनी को पता है किसने शुरू किया था इस साउथ कोरियन लड़के ने, नाम है चुंग जुयंग बचपन में सिर्फ दो वक्त की रोटी के लिए 17-17 घंटों तक खेतों में काम किया अमीर बनने का सपना लिए कई बार घर छोड़ कर भागा यहां तक कि कई बार तो इसके बिजनसे आग लगने, बाढ़ आने और युद्ध की वज़ा से खत्मतक हो गए लेकिन फिर भी हार ना मानते हुए इसने दुनिया के सबसे बड़े कार कमपनियों में से एक होंड़ाई को बनाया तो अगर आपको भी लगता है कि बुरा सिर्फ मेरे साथ ही क्यों होता है तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना चाहिए क्योंकि यह वीडियो आपकी लाइब बदलने वाला है तो दोस्तों इस कहानी की शुरुआत होती है 1915 में जब एक गरीब कोरियन फैमली में चंग्जू युंका जन्म हुआ था उनके पिता एक किसान थे जो अपने साथ बच्चों का पेट पालने के लिए पूरे दिन खेतों में काम किया करते थे युँ तो चंग्जू यंग का सपना पर लिक कर एक टीचर बनने का था लेकिन गरीबी इतनी थी कि कई बार तो भूके पेट ही सोजाना पड़ता था ऐसे में अच्छी एजुकेशन लेना उनके लिए एक खुबसूरत सपने से ज़्यादा कुछ भी नहीं था खराब फाइनेशल कंडिशन के चलते चंग अपने पिता के साथ दिन भर खेतों में ही काम करते हुए बिताते इसके अलावा कभी वो जानवरों को चराने का काम करते तो कभी लकड़ियां काट कर उसे शहर बेचने लेकर जाते लेकिन जब वो सिटी लाइफ को देखते थे तब उन्हें बहुत हैरानी होती थी साप सुथरे लोग, खुबसूरत कपड़े, अच्छे रोट और खाने की तो कोई कमी ही नहीं ये सब देखकर उनके मन में भी ख्याल आता था कि अगर वो भी शहर चले जाएं तो एक अच्छी जिंदगी गुजारने लगेंगे लेकिन समस्या ये थी कि अपने 16 साल के बच्चे को उनके माता-पिता अकेले जाने ही नहीं देंगे उसी दोरान चंग जू यंग के हाथ में एक नियूस पेपर लगा जिसमें खबर छपी थी कि पास के शहर में कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट चल रहा है और इसके लिए वरकर्स की जरूरत है और जैसा कि उन्हें पता ही था कि उनके मम्मी पापा तो उन्हें जाने नहीं देंगे इसे लिए वो बिना किसी को बताए 1932 में घर से भाग गये इसके बाद से वो 9 शहर पहुँचे जहां उन्हें कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में मजदोरी के लिए रख लिया गया अब यहां काम जितना मुश्किल था मिलने वाले पैसे उतने ही कम इसके बावजो चंग जू यंग ये सोचकर सटिस्पाइट थे कि पहली बार वो अपने दम पर कुछ कर रहे हैं हलाकि उनकी ये खुशी जादा दिनों तक कायम नहीं रही क्योंकि घर छोड़ने के बाद से ही उनके माता पिता इन्हें पागलों की तरह ढूंड रहे थे और फिर आखिरकार दो महिनों के बाद जंग उन्हें मिली गये पिता ने उन्हें डाट लगाई समझाया और जैसे तैसे मना कर अपने साथ घर लेकर आए अब चंग घर आकर फिर से वही खेतों में काम, जानवरों को चराना और लकडियां काटने जैसे पुराने कामों में लग गये लेकिन इस सब में उनका दिल बिल्कुल भी नहीं लग रहा था हर वक्त दिमा कंस्ट्रक्शन साइट पर ही रता था, वहां बिताये गए वो पलों को याद करते थे जिसके चलते धीरे-धीरे उनके मन में कंस्ट्रक्शन और इस जैसे प्रोजेक्ट से उन्हें लगाओ होने लगा अब चंग जू यंग के घर वापस आने से फैमली तो बहुत खुश थी लेकिन चंग को अपने पुराने रूटीन में घुटन सी महसूस होने लगी मानो जैसे शहर उनका इंतजार कर रही हो इसी के चलते वो दो बार और घर छोड़ कर भागे लेकिन फिर से कुछ दिनों तक शहर में काम करने के बाद उनके पिता उन्हें ढूंड लिया करते थे और फिर न चाहते हुए भी चंग को घर वापस आना पड़ता था अलाके इसके बाद उन्हें फिर से एक बार हिम्मत जुटाई और 18 साल के उमर में चौती बार घर छोड़ कर सी ओल चले गए जो के फिलहाल साओध कोरिया की राजधानी है यहाँ पहले तो इन्होंने कंस्ट्रक्शन साइट पर एक मजदूर का काम किया लेकिन फिर कुछ समय के बाद उन्हें एक फैक्टरी में जौब मिल गई जहाँ पर चंग एजा असिस्टेंट काम करने लगे इस तरह यहाँ काम करते करते कुछी दिनों में उन्हें बोखयूंग राइस स्टोर नाम की एक चावल की दुकान में अच्छी सालरी पर डेलेवरी बॉय की जौब मिल गई और यहाँ से उनके लाइफ में पॉजिटिव बदलावाना शुरू हुआ चंग जू यंग अपने काम को खुब एंजवाय कर रहे थे और अपनी पूरी लगनवा इमानदारी के साथ अपनी डूटी निभा रहे थे जिसे देखकर स्टोर के मालिक उनसे खुब इंप्रेस हुए और फिर सिर्फ छे महिनों में ही उन्हें डिलेवरी बॉय से शौप का मैनेजर बना दिया गया फिर आया 1937 जब शौप के मालिक बहुत बिमार पड़ गए और उनमें इतनी भी ताकत नहीं बची थी कि वो आग्ये के कामकाच को संभाल सके ऐसे में उन्होंने अपना ये राइस स्टोर चंग के हाथों में सौप दिया इस तरह से सर्फ 22 साल के उमर में चंग अपनी महनत के दमपर राइस स्टोर के इंप्लॉई से उसके मालिक बन गये थे और फिर उन्होंने इस स्टोर का नाम बदल कर क्योंगिल राइस स्टोर रग दिया इसके बाद से उन्होंने लो प्राइज हाई क्वालिटी और टाइमली डेलेवरी के दम पर एक बहुत ही लोयल कस्टमर बेस तयार कर लिया लेकिन जब उनका करवार बहुत अच्छे से चल रहा था तबी कुछ ऐसा हुआ जिसने उन्होंने सब छोड़कर घर लोटने पर मजबूर कर दिया असल में उस समय कोरिया पर जापान का कबजा था और जापान वर्ल्ड वार्ट टू में कूत पड़ा था ऐसे में जैपनीज गवर्मेंट चाहती थी कि वार के दोरान उनके सैनिकों को समय समय पर जरूरत के मताबिक चावल मिलता रहा इसके लिए उन्होंने वाहा की सारी राइश शॉप्स को अपने कबजे में ले लिया था जिसमें की चंग जो यंग का शॉप भी शामिल था अब चंग के सामने सबसे बड़ी प्रॉबलम थी लोन को चुकाना और कस्टमर्स को जले हुए वीकल्स का मुहावजा देना काफी सोचने समझने के बाद उन्होंने वापस से 35 वोन का लोन लिया और पहले से भी ज़्यादा बड़ा गयराज ओपन किया चंग बहुत ज़्यादा मैंती थे जिसके चलते इनका काम कस्टमर्स को पसंद आने लगा और सिर्फ तीन सालों में ही उन्होंने इतना प्रॉफिट कमाया कि अपने सारे लोन्स रीपे कर दिये और साथी घरवालों को मना कर अपने साथ शहर लेकर आए इस समय तक इनका कारोबार खोब चल रहा था और इनके एमप्लोईस की संख्या एक से शुरू होकर असी तक पहुँच चुकी थी लेकिन उनका ये सुनहरा दौर ज़्यादा दिनों तक नहीं चला एक्चुली जैपनीज गवर्मेंट ने वार में यूज होने वाले एक्विपमेंट बनाने के लिए उनके गैराज को एक स्टील प्लैंट के साथ में मर्ज कर दिया यानि कि एक बार फिर से चंग वहीं आकर खड़े हुए जहां से उन्होंने शुरुआत की थी एक तरब तो गैराज छिंजाने का दुख उपर से सियॉल में बढ़ता तनाओ इसे देखते हुए वो अपनी फैमली के साथ गाउं वापस से ले आये लेकिन अच्छी बात ये थी कि चंग ने 50,000 वोन की सेविंग कर रखी थी इसे लिए उनके अंदर थोड़ी हिम्मत थी कि वो वापस से अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं बस इंतजार था तो वार खत्म होने का साल 1946 में 2 वर्ड वार का अंतो हुआ और कोरिया जापान के कबजे से आजाध हो गया इसी साल चंग ने सियॉल में वापसी की और एक बार फिर से अपना गैराज स्टार्ट किया जिसका नाम रखा गया हुंड़े मोटर सर्विस जापान को वर्ड वार टू में हराने के बाद सौथ कोरिया में यूएस का इंफ्लुएंस काफी बढ़ गया था जिसकी वज़स से चुंग को यूएस आर्मी के ट्रक रिपेरिंग का काम मिल गया इसके कुछ समय के बाद उन्होंने रोटिस किया कि अमेरिका अपने मिलेटरी फोर्स के लिए बड़ी संख्या में बिल्डिंग्स बना रहा है जिसे देखकर उनका कंस्ट्रक्शन का वो पैशन दुबारा से जग गया जो की बचपन में उन्होंने एक्स्पिरियंस किया था लेकिन दोस्तों जो चंग का स्ट्रगल है न वो यही परखत्म नहीं हुआ क्योंकि जून 1950 में नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में वार शुरू हो गया नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया पर भारी पढ़ने लगा और उसकी मिलेटरी फोर्सेज ने सियोल को कबजे में लेने के लिए उसकी घेराबंदी शुरू कर दी ऐसे में वहां के लोगों में दहशत फैल गई और सब शहर छोड़कर भागने लगे इसमें चंग भी शामिल थे जो कि सारा कारुबार छोड़कर कुछ सेविंग्स के साथ जान बचाने के लिए बूसन शहर चले गए इस जंग में यूएस मिलेटरी फोर्स ने साउथ कोरिया का भरपूर साथ दिया और वार के दोरान ही चंग ने नोटिस किया कि मिलेटरी फोर्सेस को बड़ी संख्या में वेयर हाउस, आर्मी हेटक्वार्टर और टेंट की जरूरत है यहाँ चंग को एक बड़ी ओपरचुनिटी ने जराई और वो एक छोटा सा ग्रूप बना कर इन प्रोजेक्स में भी काम करने लगे चंग ने हर छोटे बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए काम किया, कई सारे प्रोजेक्ट्स में तो उन्हें लॉस भी हुए लेकिन इसके वावजूद उन्होंने समय पर काम पूरा करके US Officials का भरोसा जीत लिया अब 1952 में जंग तो खत्म हो गई लेकिन उस वक्त तक Americans से जंग की professional relationship काफी strong हो चुकी थी जिसके चलते उन्हें बाद में भी उनसे project मिलते रहे अब इस बार war में South Korea में बहुत तबाही फैली थी infrastructure की धजिया उड़ गई थी जिसके बाद से government उसे दुबारा से rebuild करना चाहती थी और दोस्तों South Korea के redevelopment में Hyundai civil industry का बहुत major role रहा और उन्हें कई सारे बड़े बड़े projects मिले जिनमें की कई सारे express ways Korean nuclear plant और dam शामिल थे इसके बाद से 1960 में Korean government एक ऐसी policy लेकर आई जिसने की Hyundai को car repairing से एक car manufacturing company बनाने में बहुत मदद की असल में government ने वहा की economy को मजबूत बनाने के लिए ये नियम बना दिया था कि कोई भी foreign automotive company तभी South Korea में business कर सकती है जब वो किसी local company के साथ में tie up करे इस rule ने Hyundai के लिए एक नई opportunity open कर दी और Chang ने इसको miss न करते हुए 1967 में Hyundai motor company की शुरुवात की इसके एक साल बाद यानि 1968 में Hyundai ने Ford के साथ partnership कर ली और उलसान शहर में 6 महने के अंदर एक बहुत बड़ा assembly plant बना कर तयार कर दिया जो कि आज भी दुनिया की सबसे बड़ी automobile plant है इसके annual production capacity 1.6 million unit है और इसमें दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से आए 75,000 highly skilled employees काम किया करते हैं खैर Ford के साथ joint venture में Hyundai ने उसकी famous car Ford Cortina के तरच पर Hyundai Cortina को launch किया लेकिन दोस्तों Ford क्योंकि एक American company है जिसके Cortina भी वही के सडकों के लिए design की गई थी वही South Korea की सडके वार में मिलने वाले गड़ों से अभी पूरी तरह से उबर नहीं पाई थी ऐसे में Hyundai Cortina कमपनी के लिए बहुत बड़ी failure साबित हुई कमपनी को इससे काफी नुकसान हुआ और लोग refund के डिमांड करने लगे लेकिन इससे पहले की चंग इन सभी प्रॉब्लम्स से निपट पाते 1969 में एक ऐसी भयानक बाढ़ाई जिसमें की उलसान का पूरा assembly plant ही डूब गया नई तयार की गई चार्स में भी पानी भर गया और कमपनी को बंद करने तक की नौबात आ गई लेकिन दोस्तों चंग ने अपनी जिंदेगी में इतना failure देखा था कि अब मानों इन सब की उन्हें आदत सी हो गई थी उन्होंने फिर से प्लैंट को शुरू किया और हर तरह की प्रॉब्लम्स पा रही थी इसके चलते दोनों कमपनियों की बीच कॉन्फिक्ट शुरू हो गया और 1974 में फोर्ड ने हुंड़ाई के साथ कॉन्ट्रेक को खत्म कर दिया अब अचानक से फोर्ड का जाना हुंड़ाई के लिए मानों सब कुछ बरबात कर देने वाला था क्योंकि उस समय त उस समय के बड़े प्लेयर्स फॉक्स वैगन और जनरल मोटर्स के साथ डील करने का प्रपोजल रखा लेकिन इन दोनों कमपनियों ने ही से ठुकरा दिया था और फिर इसके बाद से चंग ने जापान की मित्सुबिशी मोटर्स के साथ भी डील करने की ट्राई की और ये ड बिटिश लिलैंड के अंडर आने वाली कंपनी और दोस्तों जोर्ज टरनबुल ने भी अपनी लीडर्शिप में इस प्रोजेक्ट के लिए पांच और भी इंजिनियर्स को हायर किया जिसमें की कार की जो बॉड़ी होती है उसके डिजाइन एक्सपर्ट केथेन बार्डने अब दोस्तों उसी दोरान साउथ कोरियन सरकार ने कार मैनेफेक्ट्रिंग कंपनी से एक ऐसा विकल बनाने के लिए कहा जो कि पूरी तरह से मेड इन कोरिया हो साथी ये इतना एफोर्डेबल हो कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका इस्तमाल कर सके इसी को माइड में रखत गया था पॉनी ये एफोर्डेबल होने के साथ ही हाइली परफॉर्बेंस और बैतरिन डिजाइन वाली कार थी पॉनी सौथ कोरिया में इतनी सफल होई कि कुछी समय में इसने वहां की कार मार्केट का 60% हिस्सा कैप्चर करके हुंडई को वहां की सबसे बड़ी कार कंपनी बना दिया इस सफलता के बाद से चंग ने तीन लाग कार मैनेफेक्चर करने का फैसला लिया जिसके बाद से हर कोई इसे एक बेंकोफी वरा डिसीजन कहने लगा क्योंकि साथ कोरिया की टोटल मार्केट डिमांड सिर्फ 30,000 कार्स की थी ऐसे में 3,000,000 का मैनेफेक्चर करन का तो कोई मतलब ही नहीं बनता था लेकिन दोस्तों चंग तो यहां पर कुछ बड़ा ही सोच रहे थे क्योंकि उन्होंने अपनी नई कार्ड को साउथ कोरिया से निकाल कर फॉरेन मार्केट में भी लॉंच कर दिया 1982 में होंड़ाई ब्रिटिश मार्केट में एंटर हुआ जहां अपने पहले ही साल में उसने 2993 कार्ज बेज दी फिर आगे चलकर 1984 में इसने कैनेडियन मार्केट में पॉनी 2 को लॉंच किया जो कि अपनी अफोर्डिबिलिटी के चलते खूप ही मसुई और कम्पनी वहां भी अपनी स्ट्रांग प्रेजन्स डेवलप करने में काम्याब हो गई हाला कि होंड़ाई अब तक तो कई सारे देशों में अपनी पहचान बना चुका था लेकिन अभी तक अमेरिका जैसी मेजर मार्केट में एंटर करना उसके लिए पॉसिबल नहीं हो पाया था और दोस्तो कि युएस के अंदर सेकेंड हैंड कार के मार्केट बहुत ही ज्यादा बड़ी है ऐसे में कम्पनी ने वहां इन्हीं को ही ठार्गेट किया और 1986 में second hand car के ही price पर Hyundai XL को 5 साल की warranty के साथ American market के अंदर launch कर दिया अपने इस strategy से company targeted customers को लुभाने में खूब काम्याब हुई और अपने पहले ही साल में इसने 1,70,000 cars बेच कर बाकी car company को हैरानी में डाल दिया लेकिन दोस्तों इस आकड़े में अगले साल और भी ज़्यादा उचाल देखने को मिला क्योंकि 1987 में Hyundai की वहाँ पर 2,60,000 car sell हुई थी जिसके चलते इन दोनों सालों में एक्सल अमेरिका की टॉप सेलिंग कार रही थी अब दोस्तों एक्सल कार ने Hyundai को उसकी presence strong बनाने और global level पर एक major car company के रूप में पहचान दिलाने में help तो की लेकिन कार की affordability और कुछ technical issues की वजह से कुछ समय बाद इसे एक Jeep Korean brand कहा जाने लगा अब दोस्तों इस image से company को बाहर निकालने के लिए engineers ने खूब experiment किये कई सारे R&D centers खोले गए और काफी research के बाद 1990s के दोरान Hyundai Sonata और Hyundai Accent जैसे कई सारे future loaded car market में उतारी गई और दोस्तों ये सभी car बहुत ज़्यादा successful रहे थे साथी इससे worldwide company की reputation भी काफी ज़्यादा बढ़ गई अब दोस्तों अगर आज की बात करें तो Hyundai दुनिया के top 100 most valuable brands में शामिल है साती ये Toyota और Volkswagen के बाद production के मामले में दुनिया की third largest car maker company है जिसका business 193 countries में फैला हुआ है लास्ट येर Hyundai ने worldwide 6.845 million unit sell की थी जिसमें से 8,07,066 unit तो सर्फ इंडिया में बेच करें ही company ने एक नया record बना दिया था फिलाल ये इंडिया में दूसरी सबसे बड़ी कार्मेकर है जो की महिंद्रा और टाटा जैसे स्वदेशी कमपनियों को भारी टक कर देती है तो दोस्तों इस तरह से चंग जू यंग की हार न मानने वाली जिदने उंड़ाई को ना सर्फ दुनिया के टॉप ब्रैंड्स में शामिल कराया बलकि साउथ कोरिया के development और economy में भी बहुत बड़ा contribution दिया